कोनिचोरो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? होप सभी लोग अच्छे होंगे। तो आज मैं लाया हूँ फिर से एक एनिमे के बारे में एक वीडियो। तो इस एनिमे के बारे में मैं क्या बताऊँ, अगर आप अपने ब्रेन को शट डाउन करते हुए सिर्फ और सिर्फ एंजॉय करने के लिए कोई एनिमे देखना चाहते हैं तो ये एनिमे आपके लिए। तो इस एनिमे का नाम है Gurren lagann. इसका और भी सिनोनिम्स है जैसे कि Tengen Toppa Gurren Lagann, making breakthrough Gurren Lagann, then heavenly breakthrough Gurren Lagann. और भी नाम है जैसे कि T T G L Gurren lagann. बहुत सारे नाम है जो कि मेनली है Gurren lagann. तो इस एनिमे में इतना क्या खास बात है, ये सब कुछ हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए मेन वीडियो की तरफ आगे बढ़ते हैं। तो Gurren lagann एक ऐसा एनिमे है जिसमें आपको लॉजिक बहुत जगह पे नहीं मिलेगा एंड बहुत सारे फ्लॉस एंड मिस्टेक आपको मिलेंगे। मगर मैंने आपको पहले ही कहा था, अगर आप अपने ब्रेन को शट डाउन करते हुए इंजॉय करने के लिए एक एनिमे देखना चाहते हैं तो ये एनिमे आपके लिए। मगर इतना भी ब्रेन शट डाउन मत करना, क्योंकि इस एनिमे के लास्ट जो आर्क है उसके एंडिंग के वहाँ पर बहुत सारे ऐसे चीज़ें भी है जो आपको समझने में बहुत ही मुश्किल होगा। तो उस समय जाके आपका ब्रेन चालू कर लेना, वहाँ पर कोई प्रॉब्लम नहीं है। मगर शुरू के दीक से आप अपना ब्रेन शट डाउन कर सकते हैं, क्योंकि वहाँ पर बहुत सारे ऐसे चीज़ें हैं जो आपको समझा नहीं गया एंड बहुत ही इलॉजिकल लगे। यानी कि मैं कहना चाहता हूँ कि आपको बहुत सारी चीज़ें ऐसे लगेंगे कि इसमें तो लॉजिक नहीं है यार, तो ऐसा चीज़ आपको लॉजिकलेस लगेगा, ऐसा कुछ पार्ट्स है। मगर मैं फिर से कहना चाहता हूँ कि ये एनिमे आप बहुत इंजॉय करेंगे। आपको सिर्फ और सिर्फ पहले के कुछ एपिसोड देखकर ही पता चलेगा कि ये एनिमे कितना अच्छा है, कितना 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 मज़ेदार है। तो इस एनिमे का टोटल मेन 27 एपिसोड्स है एंड यहाँ पर ही कहानी जो होता है वो एंड हो जाता है। एंड ये 2007 का एनिमे है, तो उसके हिसाब से एनिमेशन ठीक ठाक है, इतना भी ज़्यादा कोई ख़ास एनिमेशन नहीं है। मैं आपको सजेस्ट करूंगा 1080p में देखना, तो आप इस एनिमे का मज़ा ले सकते हो। तो फिर आते हैं ये एनिमे कौन सा स्टूडियो ने बनाया है, तो इसका नाम है गाइनेक्स। एंड अब आते हैं इस एनिमे का जेनरे क्या है उस जगह पर। तो इस एनिमे का जेनरे है action, science fiction, adventure, comedy and mecha. तो ये एक बहुत अच्छे एक मैच एनिमे है, मगर मैंने पहले ही कहा था आपका ब्रेन शट डाउन कर देना, क्योंकि यहाँ पर लॉजिक बहुत ही बहुत ही ढूंढने से भी नहीं मिलेगा। जैसे कि अटैक ऑन टाइटन में आपको रोमांस ढूंढने से भी नहीं मिलेगा। And Naruto fighting without no jutsu and Luffy एक दिन मीट ना खाते हुए, ऐसा चीज़ हमें नहीं देखने को मिल सकता। सो आप समझ सकते हैं। Don't take it seriously cause मैंने सिर्फ एक जोक मारा, एक घटिया जोक, इससे ज़्यादा कुछ नहीं।
तो भाई ये एक नॉन स्पॉइलर वीडियो है तो मैं यहाँ पर सारा स्टोरी एक्सप्लेन नहीं करूँगा, मगर इतना कह देता हूँ, पहले एपिसोड का कुछ स्पॉयलर्स होंगे, ये श्योर रहना, मगर इससे आपको देखने में कोई मज़ा ख़राब नहीं होगा, सिर्फ और सिर्फ आप इंजॉय करते जाएंगे। सो, इस एनिमे का जो मेन पॉइंट है वो ये है कि अब जो इंसान है, अर्थ में जो इंसान रहते हैं, वो लोग ज़मीन के ऊपर नहीं रहते, वो लोग नीचे रहते हैं। एंड हमारा मेन कैरेक्टर जो होता है सिमोन, एंड हमारा जो असली मेन कैरेक्टर होता है, जो कि मेरे लिए असली मेन कैरेक्टर है, वो है कामिना। तो भाई कामिना नाम का जो बंदा होता है भाई, वो आपके लिए आपका फेवरेट हो जाएगा। आप अगर ये एपिस ये एनिमे देखेंगे तो इसके साथ आप इमोशनली अटैच हो जाएंगे। एंड एक मैं स्पॉइलर नहीं दूंगा, ओके स्पॉइलर नहीं दूंगा, मगर इतना कह देता हूँ ये बंदा आपको बहुत ही बहुत ही पसंद आएगा। तो चलो अब मेन टॉपिक पर जाते हैं कि जो इंसान लोग होते हैं अब ज़मीन के ऊपर नहीं रहते, नीचे रहते हैं। तो अब ज़मीन के नीचे रहते हैं एंड हमारा मेन कैरेक्टर एंड हमारा जो रियल मेन कैरेक्टर है मेरे लिए, यानी कि कामिना, वो लोग अब ज़मीन के नीचे रहते हैं एंड वो लोग खुदाई का काम कर रहे रहे होते हैं, यानी कि डिगिंग का काम। अब ज़मीन के ऊपर कौन रहते हैं, ये तो क्वेश्चन आपके ब्रेन के अंदर आया ही होगा। तो ज़मीन के ऊपर रहते हैं स्पाइरल किंग एंड बीस्टमैन्स, यानी कि जो कि स्पाइरल किंग का चमचा है। तो बीस्टमैन कैसे चीज़ है, तो ये भी इंसानों की तरह बहुत कुछ कर सकते हैं एंड इनके पास बहुत सारे एडवांटेज भी है। एडवांटेज कहना ठीक नहीं रहेगा, एबिलिटीज़ है। एंड वो लोग राज करते हैं ज़मीन के ऊपर एंड जो लोग, जो इंसान लोग ज़मीन के नीचे से ऊपर आए हैं, उन लोगों के साथ इनका फाइट होता है। इनकी बीस्टमैन जो होते हैं वो लोग ऊपर राज करते हैं एंड जो ह्यूमंस सरफेस के ऊपर आते हैं, यानी कि ज़मीन के ऊपर आते हैं, उन लोगों को मार देते हैं। एंड बीस्टमैन का एक मैचा मशीन है, यानी कि रोबोट टाइप का, जिसमें वो लोग सवार होके फाइट करते हैं, यानी कि एक मेका, वो उसको वो लोग गनमैन कहते हैं, जिसे कंट्रोल करके वो लोग फाइट करते हैं ह्यूमन से। तो आप लोग अगर देखेंगे तो आप लोग समझ जाएंगे। एंड हमारा जो सिमोन होता है एंड कामिना होता है, वो लोग एक दिन ड्रिगिंग कर रहे होते हैं एंड जो हमारा सिमोन है एक दिन ड्रिगिंग करते करते एक दिन एक गनमैन खोज लेता है, जो कि अननोन एक गनमैन है। तो उसको पाते ही वहाँ पर कुछ ऐसा घटना घटना शुरू हो गया कि जिसके कारण हमारा सिमोन एंड कामिना का लाइफ ही बदल गया। एंड वहाँ पर से एक नया एडवेंचर शुरू हो गया, जो कि आपको बहुत ही पसंद आएगा एंड बहुत ही कॉमेडी यहाँ पर है, जो कि आपको दही बहुत ही मज़ा आएगा एंड इमोशनली अटैच तो होंगे ही एंड बहुत सैडनेस भी है इस एनिमे में, मैं ये बता देता हूँ, जो देखकर आपको रोना भी आ सकता है। भाई मैं बहुत ही सैड हुआ था एंड मन मन में रोया भी था। तो इससे आप समझ सकते हो कि ये एनिमे कितना अच्छा एक एनिमे है। मगर गाइस मैं पहले बता दूं, इस एनिमे में लॉजिक बहुत ही कम है।
तो सिर्फ इंजॉय करने के लिए देखना, सीरियसली मत देखना। मैं बार बार ये बात दोहरा रहा हूँ कि सीरियसली मत देखना, सिर्फ और सिर्फ इंजॉय करने के लिए देखना। तो अब आते हैं कैरेक्टर के ऊपर। तो कैरेक्टर का जो बिल्डअप है वो यहाँ पर बहुत अच्छी तरह से दिखाया गया है, खास करके मेन मेन जो कैरेक्टर्स है उनके बारे में बहुत अच्छी इन्फॉर्मेशन दिया गया है एंड उनको दिखाया गया है। खास करके यहाँ पर जो कामिना नाम का कैरेक्टर है उसका कैरेक्टर बहुत अच्छी तरीके से दिखाया गया है एंड बहुत ही बहुत ही इंप्रेसिव एक कैरेक्टर है। आप अगर देखेंगे तो पता चल जाएगा। एंड ये मेरा एक फेवरेट कैरेक्टर में, यानी कि टॉप फेवरेट कैरेक्टर में ऑलरेडी आ चुका है। एंड साइड कैरेक्टर की बात करूँ तो वो लोग भी अच्छे से दिखाया गया है, बहुत सारे साइड कैरेक्टर्स है तो उनको भी अच्छी तरह से दिखाया गया है। And as a mecha anime इस this anime is great I will say, but logic नहीं है। It's full of emotion, सब कुछ में इमोशन काम करता है यार। This anime shows that. तो अब आते हैं स्टोरी लाइन पर। तो यहाँ पर दो आर्क दिखाया गया है। तो फर्स्ट आर्क जो है वो मुझे बहुत अच्छा लगा, ठीक ठाक लगा, मगर लास्ट में थोड़ा रश हो गया मुझे लगता है, मगर ठीक है। एंड दूसरा जो आर्क है वो भी अच्छा था। तो ओवरऑल कह सकते हैं इसके स्टोरी लाइन बहुत ही अच्छा है। एंड स्टोरी पेसिंग की बात करें तो पर एपिसोड में स्टोरी पेसिंग जो हुआ वो अच्छा है, इतना भी ज़्यादा स्लो भी नहीं था, इतना ज़्यादा फास्ट भी नहीं था, तो थोड़ा फास्ट था फर्स्ट आर्क के लास्ट में मुझे जितना लगा, मगर ठीक है। एंड मैं आपको सजेस्ट करूँगा इस एनिमे को इंग्लिश डब में देखने को। अगर आप Japanese dub and English dub देखना चाहते हैं कोई प्रॉब्लम नहीं है, मगर इंग्लिश डब में मज़ा कुछ और है, यानी कि वहाँ पर थोड़ा इमोशन ज़्यादा दिया गया। तो मैं लास्ट में एक ही बात कहना चाहता हूँ कि ये एनिमे का बहुत सारा फ्लॉस है एंड मिस्टेक्स है, मगर in the end it doesn't matter cause this anime is great. So I will say again, watch this anime, must watch. And ये कहते हुए आज मैं विदा लेना चाहूँगा। तो don't forget to like this video and share ज़रूर करना। नीचे कमेंट सेक्शन खुला है आपके लिए, तो आप पर ज़रूर कुछ लिख देना। अगर आपने ये एनिमे देखा तो आपको कैसा लगा ये बता देना। अगर आपको नया कोई वीडियो चाहिए वो भी बता देना। मेरा इम्प्रूवमेंट चाहिए तो बता देना मुझे क्या क्या इम्प्रूव करना पड़ेगा। And don't forget to subscribe, उसके बाद जो बेल आइकन है वो भी दबा देना। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए आर आर सही होना रहा।